दोस्तों, tata मोटर्स की हर गाड़ी ने अपना एक सेफ्टी के मामले में अलग बेंचमार्क सेट किया है। यही रीज़न है कि लोग tata की बिल्ड क्वालिटी, सेफ्टी, इससे रिलेटेड ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करते। एक चीज़ और है जहां पर tata बेंचमार्क सेट कर रहा है, वो है वैरायटी ऑफ ऑप्शन। इस हिसाब से वेरिएंट्स को प्लेस किया जाता है जो कि वैल्यू फॉर मनी भी हो जाते हैं और ऐसे प्राइस टैग के साथ आते हैं जो एक मिडिल क्लास बंदा ईजिली अफोर्ड भी कर ले और उसको वो सारे features मिल जाएं जो कि वो अपनी ड्रीम कार में देखता है। जो features आपको 20-22 लाख रुपए की गाड़ी में कभी-कभार स्किप हो जाते हैं, tata का कोई ना कोई वेरिएंट आपको ऐसा ज़रूर मिल जाएगा जहां पर आपको वो features मिल रहे हैं, वो भी कम प्राइस देने के साथ। जो वेरिएंट आप अपने सामने देख रहे हैं ये है 2024 tata nexon का creative 1.2 लीटर इंजन के साथ, petrol, 3 cylinder turbocharge engine with 6 speed manual transmission और कीमत है ग्यारह लाख दस हजार रुपए ex-showroom. इसी वेरिएंट से आपको एक ऐसा एडिशन मिलता है जिसके लोग फैन हैं, डार्क एडिशन। काले कलर में nexon का रुतबा अलग है और यही एक ऐसी गाड़ी है जिसने ब्लैक कलर के साथ यानी एक एडिशन वाला जो ट्रेंड चलाया वो लगभग यही गाड़ी है। alloy wheels आपको इसी वेरिएंट के साथ मिल जाते हैं, तो बहुत ही वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। प्लस ऐसे कुछ features आपको कैबिन में भी मिलते हैं जो कि आपको पूरी तरीके से एक प्रीमियम फील जो कि आप अपनी गाड़ी से चाहते हैं वो देते हैं। तो क्या-क्या आपको इस वेरिएंट में मिलता है, गाड़ी कैसे वैल्यू फॉर मनी है, कितनी प्रैक्टिकल है, हर चीज़ की बात करेंगे जहां पर पॉजिटिव साइड भी होगी और नेगेटिव साइड भी होगी। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, ये एलईडी बेस जो आप टर्न इंडिकेटर देख रहे हैं, सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स आपको मिलते हैं। यही पोर्शन आपका डीआरएल्स के तौर पर भी फंक्शन करेगा। आगे पूरी तरीके से एक ये ब्लैक फिनिश आपको दिखेगी जो कि गाड़ी की अक्रॉस ऑफ द विड्थ है, इस कॉर्नर से उस कॉर्नर तक आपको मिल जाएगी। सेंटर में tata का लोगो जरूर मिलता है। नीचे आप देखेंगे तो बॉडी कलर जो गाड़ी का है वही स्किड प्लेट आपको मिलती है, बाकी पोर्शन आपको जो है ब्लैक मिलेगा। एलईडी बेस्ड प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स जो है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। अब जैसे ही आप गाड़ी की साइड प्रोफाइल की ओर स्विच होते हैं तो यहाँ पर इसी वेरिएंट से ये alloy wheel शुरू होते हैं जो कि आर सिक्सटीन साइज के हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। जो इसके अंदर ये एरो इंसर्ट्स आप देख रहे हैं ना, इसकी वजह से जो इन alloy wheels का लुक है वो नो डाउट बहुत ही ज़्यादा अपीयरिंग फील होता है। व्हील आर्चेस के ऊपर क्लाइडिंग्स वो अच्छी लगती हैं। उसके बाद डोर्स के ऊपर जो आप क्लाइडिंग्स देखेंगे, जैसे बॉडी कलर के संग थोड़ा सा नीचे ब्लैक पोर्शन का यूज़ किया गया है, वो काफ़ी अच्छा लगता है। और साथ में ही ग्राउंड क्लियरेंस, ये देखिए 208 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस है जो कि आपको nexon ऑफर करती है। और जब आप इस सेगमेंट की गाड़ी प्लान करते हैं तो डेफिनेटली आप ऐसे ही ग्राउंड क्लियरेंस की उम्मीद करते हैं जहां पर आप टेंशन फ्री होकर गाड़ी को थोड़ा रफ यूज़ कर पाए।
दूसरी चीज़ गाड़ी की लेंथ, लेंथ है 3995, डेफिनेटली अंडर सब 4 मीटर ही है। उसके साथ व्हील बेस आपको यहाँ पर मिलता है 2480 एम एम का, लगभग वही nexon वगैरह के, सॉरी brezza वगैरह के बराबर ही है। वहाँ 2500 मिलता है तो यहाँ पर थोड़ा बहुत ही फ़र्क है जो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। उसके बाद हम अगर ओ आर वी एम्स की बात करें तो ये ओ आर वी एम्स पूरी तरीके से ब्लैक हैं, बहुत ही प्यारे फिनिश और लुक ये ओ आर वी एम्स इस गाड़ी को देते हैं। L E D based turn indicator आपको इसके ऊपर भी मिलेगा, आप इन्हें इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं बट फोल्ड नहीं कर पाएंगे इस वेरिएंट में। उसके बाद ये जो विंडो की बैट लाइन आप देख रहे हैं ये पूरी तरीके से आपको ग्लॉसी फिनिश के साथ मिलती है। गाड़ी का A pillar, B pillar, black tap space जो है उसका यूज़ यहाँ पर किया गया है। रूफ रेल्स आपको यहाँ पर सिल्वर कलर की मिलती हैं। शार्क फिन एंटीना जो है आपको ब्लैक कलर का वो यहाँ पर मिल जाता है। और जैसे ही आप पीछे स्विच होते हैं तो ये है गाड़ी की रेयर प्रोफाइल। रेयर से भी नो डाउट nexon काफ़ी अपीलिंग सी दिखती है, अच्छा सा एक चंकी फंकी सा लुक जो है वो आपको यहाँ पर दे देगा। मैक्सिमम लोगों को पसंद आ जाती है, बाकी सबका अपना अपना अलग ओपिनियन है। tata का लोगो ठीक उसी के नीचे आपको रेयर व्यू कैमरा मिलेगा। ये जो आप पूरा यहाँ पर कनेक्टिंग टेल लैंप देख रहे हैं डेफिनेटली इस वेरिएंट में जलते हैं। पीछे भी जो एलईडी बेस्ड टर्न इंडिकेटर है वो आपको सिक्वेंशियल दिए गए हैं, nexon की ब्रांडिंग है, दो ही पार्किंग सेंसर्स हैं जो आपको मिलते हैं। पीछे भी आपको व्हाइट कलर यानी बॉर्डर कलर की जो स्किड प्लेट है वही देखने के लिए मिलेगी। रिवर्स लैंप रिफ्लेक्टर जो है उसकी प्लेसमेंट, और ये जो आप पोर्शन यहाँ देख रहे हैं ना, ये टेलगेट के साथ ये पोर्शन जो है ये पूरा खुल जाता है। यहीं से ही ऑप्शन है आपके पास इस टेलगेट को ऑपरेट करने का, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन है और जब आप इसे खोलते हैं तो ये है गाड़ी का बूट स्पेस 382 लीटर के आसपास यानी 380 385 के बीच का जो बूट स्पेस है वो आपको यहाँ पर मिलता है। इस स्पेस को मेरे हिसाब से बहुत अच्छी तरीके से यूज़ किया जा सकता था। ये जो आप थोड़े से यहाँ पर हम्प्स देखते हैं ना साइड में निकले हुए, इसकी वजह से थोड़ा सा स्पेस मेरा, मैं ये मानता हूँ कि वेस्ट होता है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो तीन तीन केजी के आपको हुक्स दिए गए हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। दूसरी साइड भी आपको मिलेंगे, बूट में लैंप जो है वो डेफिनेटली मिलेगा। पार्सल ट्रे आपके सामने है और ये जो ट्रिम आप देख रहे हैं टेलगेट के ऊपर ये पूरी तरीके से कवर्ड है। इमरजेंसी एग्जिट के लिए भी यहाँ पर आपको प्रॉपर ऑप्शन जो है वो दिया गया है, ग्रैब हैंडल जो है वो भी दिया गया है। नीचे अगर आप चेकआउट करेंगे तो स्पेयर व्हील है। स्पेयर व्हील एक्चुअल में अच्छी चीज़ है कि सेम साइज़ का है आर सिक्सटीन, बट ये एक नॉर्मल स्टील व्हील है। यहाँ पर आपको alloy wheel देखने के लिए नहीं मिलेगा, लेकिन एक पॉजिटिव साइड ये है कि एटलीस्ट आपको अंडर साइज नहीं दिया गया। उसके बाद यहाँ पर आप अगर चेकआउट करेंगे तो डिफॉगर्स नहीं है, लेकिन वाइपर जो है वो आपको ज़रूर दिया गया है विद वॉशर। ये ऊपर जो स्पॉइलर है इसकी वजह से भी एक काफ़ी अच्छा सा अपील जो है वो nexon की रेयर प्रोफाइल को मिलता है। उसी के अंदर जो है इसका वाइपर पूरी तरीके से हाइड हो जाता है। फ्यूल फिलिंग लिड आपको यहाँ पर मिलती है, petrol diesel दोनों ऑप्शन आपके पास nexon में अवेलेबल होते हैं। 44 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। चलिए अब बात आती है कैबिन की, और सबसे पहले हम बात करेंगे चाबी की। ये चाबी है जो कि आपको इस nexon के वेरिएंट के साथ मिलती है। आप नॉर्मली इससे गाड़ी को लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं। होल्ड करेंगे तो बूट जो है आपकी सिर्फ वो अनलॉक होगी, खोलनी आपको वैसे ही पड़ेगी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन का यूज़ करके, पूरी तरीके से पॉपअप नहीं होती है, सिर्फ अनलॉक हो जाती है। एक अच्छा फीचर, फॉलो मी हेडलैम्प्स, ये देखिए जल गए आपके ये एलईडी वाले हेडलैम्प सामने। जब भी आपकी गाड़ी अगर कहीं पार्किंग में ऐसी जगह पर खड़ी है जहां आप अपनी गाड़ी को लोकेट नहीं कर पा रहे हैं, सिंपली आप इस बटन को प्रेस करिए, इस तरीके से गाड़ी के हेडलैम्प्स जो हैं वो जल जाते हैं। चलिए अब कैबिन में स्विच होते हैं। एक्चुअली में कैबिन में बहुत ज़्यादा चेंजेस आए थे। अब यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे आपके पास एक कीलेस एंट्री के लिए रिक्वेस्ट सेंसर है और कैबिन में जो चेंजेस आए थे वो कुछ लोगों को बहुत पसंद आए, कुछ लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आए और कुछ लोगों को टाइम के साथ साथ ये इतने पसंद आने लगे कि वो गाड़ी को खरीदने के लिए पूरी तरीके से रेडी हो गए। अब देखिए जो डैशबोर्ड का लेआउट है, नो डाउट पहले वाली nexon से काफ़ी बेटर है। सीट्स बेटर हो चुकी हैं, स्टीयरिंग व्हील पूरी तरीके से आपको फ्यूचरिस्टिक मिल गया, टू स्पोक का है, एल्यूमिनेटेड लोगों के साथ आता है, हार्मन का म्यूजिक सिस्टम आपको अभी भी मिलता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी हम बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ डोर की बात करते हैं। जो कलर कोऑर्डिनेट्स है ना, इसकी आपको बहुत केयर करनी पड़ेगी। अभी आप देखिए यहाँ पर आपको पूरी तरीके से जो पार्ट है ये गंदा दिख रहा होगा, डर्टी हो गया है। रीज़न क्या है? क्योंकि कलर ऐसे हैं कि आप अगर इसे मेंटेन नहीं करेंगे तो डेफिनेटली ये गंदा दिखेगा। ब्लैक के साथ ये पोर्शन आपको वाइट दिखेगा। उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं वो थोड़ा सा क्रीमी कलर, मडी कलर भी आप कह सकते हैं, उसका यूज़ यहाँ पर किया गया है। चारों पावर विंडो मिलती है, ड्राइवर साइड वाली आपको वन टच में अप एंड डाउन मिल जाएगी। अम्ब्रेला होल्डर, बॉटल होल्डर, थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेस आपको यहाँ पर मिलेगा। रिफ्लेक्टर जरूर दिया गया है, अगर आपकी गाड़ी खड़ी है रोड पर तो एक सेफ्टी फीचर है, हम इसे कह सकते हैं, लेकिन अगर लोग इसके ऊपर ध्यान दे तो। उसके बाद स्पीकर की प्लेसमेंट, इस वेरिएंट में आपको चार स्पीकर और दो ट्विटर का सेटअप मिलेगा। दोनों ट्विटर आगे प्लेस्ड है, स्पीकर यहां पर आप प्लेस देख रहे हैं। इसकी मैं बात कर रहा था कि आप ओआरवीएम को इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं बट फोल्ड नहीं कर सकते। क्रोम फिनिश के साथ डोर लीवर है जो आपको मिल जाएगा। सीटें फैब्रिक की हैं लेकिन नो डाउट काफ़ी कंफर्टेबल, काफ़ी कुशनिंग सीट्स हैं। यहाँ पर आप गाड़ी की सीट जो है ड्राइवर साइड वाली, इसको मैनुअली आप हाइट वगैरह इसकी सब कुछ एडजस्ट कर सकते हैं। ये पोर्शन आप चेक करेंगे, ये सॉफ्ट टच के साथ है। सेम चीज़ आपको आगे डैशबोर्ड पर दिखेगी। नीचे आप देखेंगे तो डेड पेडल विजिबल नहीं है, लेकिन एबीसी तीनों पेडल के पास जो जगह है वो थोड़ी सी आपको अच्छी मिल जाती है। एक छोटा सा कभी स्पेस आपको यहाँ पर मिलेगा और यहाँ से आप गाड़ी का हुड जो है वो आप इजीली अनलॉक कर सकते हैं। चलिए अब अंदर स्विच होते हैं। तो जैसे ही आप स्विच होंगे गाड़ी के अंदर, अब सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील की बात करते हैं। इसकी मैं बात कर रहा था कि टू स्पोक का आपको स्टीयरिंग व्हील ज़रूर मिलने लगा है। ये कोई स्क्रीन नहीं है, सिर्फ यहाँ पर आपको जो है एल्यूमिनेटेड tata का लोगो मिलता है। ये कुछ बटन्स जो आपको यहाँ पर दिए गए हैं, ये आपके सेवन इंचेस का जो हार्मन का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है उससे रिलेटेड है। आप कॉल उठा सकते हैं, काट सकते हैं, वॉइस कमांड दे सकते हैं और ब्लूटूथ वगैरह अगर आपका कनेक्ट है, ट्रैक आगे पीछे करना है, वॉल्यूम कम ज़्यादा करनी है, वो सब आप कर पाएंगे। और ये कंट्रोल्स आपको यहाँ सामने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर से रिलेटेड मिलेंगे। पूरी तरीके से डिजिटल क्लस्टर आपको मिलेगा। इधर टैकोमीटर है, यहाँ आपको स्पीडोमीटर दिया गया है, यहाँ मोड शो हो रहे हैं कि आपकी गाड़ी सिटी मोड में है, टोटल ऑडोमीटर शो हो रहे हैं। यहाँ आपको डिजिटली सारी जो है आपको इन्फो है वो यहाँ पर सारी में देखने के लिए मिल जाएगी। इधर आपकी आपको इंडिकेशन दे रहा है कि ड्राइवर साइड वाली यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये वेट सेंसर है। गेस कर रखा है कि मैंने सीट बेल्ट नहीं लगा रखी है, लेकिन मैं यहाँ पर बैठा हूँ और गेट जो है वो पूरी तरीके से लॉक्ड नहीं है।
रिफ्यूल की इंडिकेशन यहाँ पर आपको आ रही है, कूलेंट टेम्परेचर, ऊपर टेम्परेचर वगैरह जो है बाहर का वो सब टाइम वगैरह आपको विजिबल हो रहा है। अगर आपने इसमें कोई भी चीज़ को अपने हिसाब से सेट करना है, ये ऑप्शन दिया गया है लेआउट, आप यहाँ से इसे चेंज कर सकते हैं और आप इसे यहाँ से टॉगल कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आपने जाना है, ट्रिप इन्फो आपको चाहिए, ड्राइवर रिलेटेड कोई असिस्ट आपको चाहिए, व्हीकल इन्फो, नोटिफिकेशंस आपने ऑन ऑफ करने हैं, सब कुछ। उसके बाद अगर हम स्टीयरिंग के एडजस्टमेंट की बात करें तो यहाँ आपको केवल टिल्ट एडजस्टमेंट है जो कि मिलता है, टेलीस्कोपिक कोई एडजस्टमेंट आपको नहीं दिया गया। एयरबैग यहाँ आपको दिया गया है, को ड्राइवर साइड में मिलेगा, कर्टन एयरबैग है, साइड एयरबैग है, टोटल छः एयरबैग हैं जो कि आपको nexon के हर वेरिएंट में मिलते हैं, यानी वो स्टैंडर्ड है। इधर आपको वाइपर से रिलेटेड स्टॉक्स जो है वो देखने के लिए मिलेंगे, इधर headlamp, turn indicator, fog lamp, उससे रिलेटेड स्टॉक्स जो है वो आपको मिलेंगे। और यहाँ आपको दिया गया है engine start and stop button. Engine start and stop button भी आपको इसी वेरिएंट से मिलेगा, इससे नीचे प्योर या फिर आपका कोई smart, smart plus, smart plus S उसमें नहीं दिया गया। ये पोर्शन जो आप देख रहे हैं अगेन ये सॉफ्ट टच है, ऊपर सब आपको हार्ड प्लास्टिक मिलेगा, ये एक अलग टेक्सचर के साथ है। यहाँ पर थोड़ा सा कार्बन फिनिश जो है उसको देने की कोशिश की गई है, डेफिनेटली ये कोई कार्बन नहीं है, प्लास्टिक पैनल ही है, बेसिक सिंपल प्लास्टिक पैनल, लेकिन उसके ऊपर फिनिश जो है वो कुछ वैसी आपको देखने के लिए मिलेगी। एसी वेंट्स के ऊपर यहाँ पर आप देखेंगे तो क्रोम की फिनिश है जो कि देखने में अच्छी लगती है। इस इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो tata की बहुत सारी गाड़ियों में हमने ये हामन का सात इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखा है जो कि काफ़ी अच्छा काम करता है और आपकी बेसिक इन्फो जितनी है वो सब आपको यहाँ पर विजिबल हो जाती है, जिसको आप इजीली अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। नीचे ये जो पैनल आप देखेंगे ये पूरी तरीके से टच बेस है। मेरे हिसाब से ये चीज़ें जो बहुत ही ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक हो जाती हैं ना, मैं इन चीज़ों की फेवर में कभी भी नहीं रहता। मैं तो ये मानता हूँ कि यहाँ पर कुछ ऐसे बटन्स जो है वो आपको फिजिकल देने चाहिए, जैसे कि हैजार्ड का, अब ये भी टच बेस है, यहाँ से आप ट्रंक जो है इसकी वो रिलीज कर सकते हैं, ये बूट जो है वो आपकी अनलॉक हो चुकी है, खुल गई है, सिर्फ आपको पुल अप करना है। यहाँ से आप गाड़ी को लॉक मैनुअली हम अगर आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। ये आपका एयर सर्कुलेशन वगैरह से रिलेटेड दिया गया है, एसी आपने ऑन ऑफ करना है। मैक्स पर अगर आप यूज़ करेंगे बहुत स्पीड जो है इसकी बढ़ जाएगी, ये तो इसको मैं थोड़ा कम ही रखता हूँ, आवाज़ बहुत करेगा। और ये पूरी तरीके से आप यहाँ पर चेक कर रहे होंगे बहुत ज़्यादा ग्लॉसी है। तो टाइम के साथ साथ अगर इसने स्क्रैचेस पकड़े और आपने इसकी केयर नहीं करी तो ये शायद बहुत ज़्यादा भद्दा भी दिखाई देगा, तो ये एक इशू है। अगर यहीं पर थोड़े बहुत बटन्स आपको ऊपर मिलते हैं जो कि आप टच करते हैं, आपको फील आती टच करने वाली, तो उसका मज़ा अलग होता फिलहाल, लेकिन गुड। यहाँ पर अगर आप चेकआउट करेंगे थोड़ा सा भी स्पेस है जहाँ पर मैंने अभी गाड़ी की चाबी वाबी रखी है, ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, एक C type fast charging port है और इधर आपको एक नॉर्मल यूएसबी टाइप पोर्ट मिलेगा, जिससे आप वायरलेस तो इसमें है नहीं, तो वायर के साथ ही आप इसमें एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले यूज़ कर पाएंगे। अब सिक्स स्पीड manual transmission, लेकिन इसकी जो फिनिश वगैरह जो आप देख रहे हैं वो काफ़ी अच्छी लगती है, उससे रिलेटेड फिलहाल कोई इशू है नहीं। यहाँ भी आपको साइड में पूरी तरीके से ग्लॉसी फिनिश मिलेगी। ये नॉब आपको दिया गया है जहाँ पर आप मोड चेंज कर सकते हैं, जैसे अभी ये यहाँ पर आपको चेकआउट करिए, आप सिटी मोड में है और अगर आप इसे अभी टॉगल करते हैं तो ये देखिए ये आपका स्पोर्ट्स मोड में पहुंच गया और यहाँ पर आप अगर चेक करेंगे तो ये आपका इको मोड में पहुंच गया। तीन मोड्स आपके पास है, सिटी, इको और स्पोर्ट्स। हैंड ब्रेक यहाँ पर आपको दिया गया जहाँ पर इस तरीके से आपको क्रोम फिनिश, ये कप होल्डर्स हैं, लेकिन मेरे हिसाब से कप होल्डर काफ़ी छोटा होगा, अगर आपको ग्लास व्लास रखने की कोशिश करें तो शायद गिर सकता है।
ये कप होल्डर थोड़ा सा डिसेंट है, आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलता है यहाँ पर, लेकिन ये सीट्स के साइड में जो बॉल्स्टर सपोर्ट आप देख रहे हैं ये काफ़ी अच्छा है। हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल मिल जाते हैं, सीट बेल्ट की हाइट फिक्स्ड मिलेगी, रूफ टॉप के ऊपर इस तरीके से ग्रैब हैंडल जो है वो आपको फोल्डेबल मिलते हैं। वैनिटी मिरर एक आपको ज़रूर मिलेगा, लेकिन आप इसे आगे बढ़ा नहीं सकते हैं वाइजर को। Manually adjustable day and night IRVM जो है वो आपको मिल जाता है। कैबिन में जो लाइट्स हैं वो आपको इस तरीके से मिल जाती हैं, एलईडी बेस बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है लेकिन ओके है। यहाँ वॉइस कमांड वगैरह देने के लिए माइक है। इस साइड में आपको सिर्फ टिकट होल्डर मिलेगा, यानी कोई वैनिटी मिरर वगैरह जो ड्राइवर साइड में आपको ऑफर नहीं किया गया। लेकिन स्पेस वाइज ऐसी कुछ खास दिक्कत मुझे नहीं लग रही है। देखिए विजिबिलिटी जो है ना गाड़ी की वो काफ़ी अच्छी है, पिलर कहीं से भी आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करेगा, सामने विजिबिलिटी जो है वो काफ़ी अच्छी आपको फील हो रही है। जबकि अभी ये सीट जो है, जो मेरा कंफर्ट जोन है, मेरी ड्राइविंग पोजीशन से मैंने थोड़ी सी ज़्यादा पीछे रखी है, उसके बावजूद भी एक अच्छी विजिबिलिटी नो डाउट मुझे मिल रही है। चलिए अब एक बार ज़रा सेकंड रो में चलते हैं, और सेकंड रो में जनरली आपको वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें एमिनिटीज़ के नाम पर दी गई हैं या फिर वहाँ पर स्पेस कैसा है, हम उन चीज़ों को चेक करते हैं। मैक्सिमम सीट पीछे होने के बाद भी आपको यहाँ पर ठीक ठाक सा स्पेस जो है वो मिल जाएगा, लेकिन अगर आप पीछे डोर चेकआउट करेंगे तो यहाँ आपको power window control, grab handle, bottle holder जो है वो दिया गया है, स्पीकर की प्लेसमेंट है, यहाँ सिर्फ ट्विटर की ग्रिल है, ट्विटर नहीं है, क्रोम फिनिश के साथ door lever, child safety lock जो है वो आपको ज़रूर मिलेगा। अब जैसे ही आप अंदर स्विच होते हैं, सबसे पहले मैं बैठ कर देखता हूँ कि सीट्स जो है ना, एक्चुअली में ये सीट्स काफ़ी अच्छी हैं। सीट्स में आपको जो अंडर थाई सपोर्ट पीछे मिलता है वो जनरली बहुत अच्छा है। यहाँ पर जो आप सामने नी रूम वगैरह देख रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, उससे रिलेटेड कोई इशू आपको नहीं आएगा। रेयर में एसी वेंट्स मिल जाते हैं, लेकिन एक नेगेटिव चीज़ है। नेगेटिव चीज़ ये है कि यहाँ पर आपको कोई चार्जिंग पोर्ट्स वगैरह इस वेरिएंट में भी पीछे नहीं दिए गए। ग्यारह लाख दस हज़ार रुपये पर्टिकुलरली देखिए गाड़ी के लिए कम नहीं है, लेकिन ये बेसिक सी चीज़ें जो हैं वो कभी कभार कस्टमर को कंफ्यूज कर देते हैं कि यार मैं इसके लिए जाऊं या फिर मैं एक वेरिएंट ऊपर जाऊं या कोई और अच्छा ऑप्शन देखूं। तो ये चीज़ें थोड़ा सा है। और बाकी अगर आप इसको देखेंगे तो पहले nexon जो आती थी उसमें ये पोर्शन बहुत हिलता था सेंटर कंसोल का, फिलहाल इसमें tata ने फिक्स किया है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। कोई इसमें ऐसी शिकायत मेरे को फिलहाल अभी तक नहीं लग रही है। आइसोफिक्स सीट्स के माउंट्स नो डाउट आपको मिलते हैं। थ्री पॉइंटेड सीट बेल्ट आपको सभी पैसेंजर्स के लिए मिलती है, यहाँ पर मिडल वाले के लिए भी। हेडरेस्ट पीछे दो ही हैं, दोनों एडजस्टेबल है, मिडल वाले के लिए हेडरेस्ट नहीं दिया गया, आर्मरेस्ट भी नहीं है। इस सीट को आप सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट नहीं कर सकते, पूरी फ्लैटर डाउन होगी, यानी पूरी सीट हंड्रेड परसेंट ही जो है वो आपकी आप फ्लैट कर सकते हैं, लेकिन सिक्सटी फोर्टी का ऑप्शन नहीं है आपके पास। इधर रूफटॉप के ऊपर अगेन आपको फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स, कोटहुक, कोटहुक वहां पर भी आपको मिलेगा, इस साइड भी कोटहुक दिया गया है। इन चीज़ों में tata बहुत सही तरीके से खेल लेता है, उसको पता है कि क्या-क्या कस्टमर आजकल देखता है, तो वहाँ पर कुछ चीज़ें आपको ऐसी मिल जाती हैं जो कि वाकई प्रैक्टिकलिटी जब आप गाड़ी को लंबे प्रोसेस तक, लंबे टाइम तक यूज़ करते रहते हैं, करते रहते हैं, तो आपको इन चीज़ों की वैल्यू और इन चीज़ों का यूज़ जो है वो एक्चुअली पता लगता है। चलिए अब बात करते हैं ज़रा अंडर द हुड की। तो सबसे पहले यहाँ से खोलते हैं हम गाड़ी का हुड, और ये देखिए, ये है 1.2 litre three cylinder Revotron turbocharge petrol engine.
इंजन ये थोड़ा सा हार्शनेस है, आवाज़ करता है, लंबे टर्म में काफ़ी लोगों को इससे कुछ कुछ दिक्कतें जो आती हैं, लेकिन ये petrol है, डीजल जितनी दिक्कतें तो फ़िलहाल नहीं आती। लेकिन अगर मैं पावर फिगर्स की बात करूं तो ये इंजन आपके लिए एक अच्छा खासा पावर फिगर जो है वो डिलीवर करता है। कोई ऐसा आपको फील नहीं कराता कि हाँ बहुत लैग है या कुछ ऐसा कुछ नहीं है। 118 bhp के आसपास की पावर जो है वो आपके लिए जनरेट करता है और लगभग 170 न्यूटन मीटर तक के आसपास का टॉर्क है जो वो डिलीवर करता है। प्लेसमेंट्स आपके सामने आप चेकआउट कर लीजिए किस तरीके की हैं। और हुड में आप देखेंगे तो यहाँ आपको इंसुलेशन ज़रूर दिया गया है। वेट इसमें काफ़ी अच्छा खासा फील होता है, थोड़ा हैवी है। वो हो सकता है कि हैवी मुझे इसके इस मैकेनिज्म की वजह से लग रहा हो, जिस हिसाब से यहाँ पर ये मैकेनिज्म दिया गया उसकी वजह से ज़्यादा हैवी लग रहा हो, लेकिन हैवी अच्छा खासा फिलहाल है। नीचे अंडर बॉडी में फिलहाल यहाँ पर कोई कवरिंग जो है वो आपको ऑफर नहीं की गई है। चलिए इसे करते हैं क्लोज। ये देख रहे हो, थर्ड सुन रहे हो आप, मतलब यहाँ पर जब ये हुड वगैरह या गाड़ी के दरवाजे या आप टेलगेट इसका बंद करते हो ना, तो आपको ये तो कंफर्म हो जाता है कि भाई लोहा तो tata का ही है। तो वो सॉलिड सी थर्ड जिसकी आप उम्मीद करते हैं वो आपको नो डाउट यहाँ पर मिलती है। तो जैसे कि हमने वीडियो की शुरुआत में कहा था कि गाड़ी में आपको पॉजिटिव नेगेटिव सब चीज़ों की बात करेंगे, तो पॉजिटिव साइड तो ये है, देखिए आपके पास वैरायटी ऑफ ऑप्शन है। आप बहुत सही पैसों में जो आपका बजट है उसमें आप एक अच्छा वेरिएंट ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको जो कंपनी के ऑफिशियल ब्रोशर है उसके पूरा अच्छी तरीके से अंदर घुसना पड़ेगा, क्योंकि 70 से आसपास इसके वेरिएंट्स आते हैं। तो अगर आप सोचें कि मैं किसी भी डीलरशिप में जाऊं और सेल्स एग्जीक्यूटिव मेरे को हर वेरिएंट के बारे में, हर एक फीचर के बारे में समझा पाए, तो वो पॉसिबल नहीं है। अगर आप खुद अपने हिसाब से टॉगल कर लेंगे, थोड़ा सा उसको अगर आप रेक्टिफाई करेंगे, चेक करेंगे कि भाई मैं किस चीज़ को स्किप कर सकता हूँ, किसको नहीं कर सकता हूँ, क्या चीज़ मुझे चाहिए, क्या नहीं चाहिए, मेरा बजट मुझे कहाँ तक अलाउ करता है, और अगर एक दो फीचर मुझे एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, जैसे आप सनरूफ के फ़ैन हैं, वो आपको अगर चाहिए तो आपको कितना स्ट्रेच करना पड़ेगा अपने बजट को, वो सारी चीज़ें आप खुद कैलकुलेट ईजिली कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे वेरिएंट्स यहाँ पर हैं। फिलहाल अगर हम सेफ्टी की बात करें, छः एयरबैग आपको स्टैंडर्ड मिल जाते हैं, ABS, EBD, hill assist, traction control, TPMS, ऐसे बहुत सारे सेफ्टी features आपको मिलते हैं। गाड़ी फाइव स्टार स्कोर ऑलरेडी है एनकैप में, तो उससे रिलेटेड आपको शायद कोई इश्यूज ना आए। वैरायटी ऑफ ऑप्शंस हैं तो वैरायटी ऑफ features आपको मिलते हैं। कहीं पर सनरूफ है, कहीं पर सनरूफ को स्किप किया गया है, कहीं पर कुछ, कहीं पर कुछ, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन ये जो वेरिएंट था creative, यहीं से आपको engine start and stop button मिलता है, इसी वेरिएंट से आपको alloy wheels मिलते हैं, इसी वेरिएंट से आपको जो है सनरूफ वगैरह तो खैर इसके बेस नीचे वाले वेरिएंट्स में भी आपको मिल जाता है, लेकिन इसी वेरिएंट से आपको जो है वो डार्क एडिशन मिलने लग जाता है। तो ये वेरिएंट एक ऐसा वेरिएंट है जो कि मैक्सिमम लोग कंसीडर कर लेते हैं। इस वेरिएंट में भी आपको सनरूफ मिलती है, आप थोड़ा सा ऊपर चले जाएंगे तो आपको सनरूफ मिल जाएगी। फिलहाल आपको वीडियो कैसा लगा, ये वेरिएंट कैसा लगा, मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। पूरी कोशिश करी है मैंने कि मैं आपको हर features के बारे में बता पाऊँ, कहाँ पर गाड़ी में क्या चीज़ है, कैसे है, वो सब चीज़ों के बारे में। होप सो आप तक वो मैसेज कन्वे हुआ होगा। अगर कोई चीज़ स्किप हो गई है तो वो नो डाउट आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। बहुत जल्द आपसे फिर से मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।